ओम, सूपरभाद प्रियवद्यार्थियो, नैतिक शिक्षा की इस कक्षा में आप सभी बच्चों का स्वागत है प्रियवद्यार्थियो, आज हम पाठ आठ शिरी राम इस पाठ को पढ़ेंगे, समझेंगे और शिरी राम के जीवन के बारे में जानेंगे, तो आप सभी बच्चे इस पाठ को ध्यान से सुनें, पढ़ें और फिर इसके प्रिश्न उत्रों को करें, तो आईए शुरू करें, पाठ आठ शिरी राम शिरी राम का सबसे पहले आप अपनी फिर नोट बुक पे चित्तर बनाएंगे, उसके बाद इसके क्वेश्न अंसर लिखेंगे आईए शुरू करें, पराचीन समय में एक बड़े राजा हुए हैं, पराचीन होता है पुराने समय में एक बहुत बड़े राजा हुए, उनका नाम था राजा दश्रत पुराने समय में एक बहुत बड़े राजा हुए जिनका नाम था राजा दश्रत उनकी राजधानी आयोध्या थी उनकी जो राजधानी थी वो आयोध्या थी राजा दश्रत की तीन राणिया थी पहली रानी का नाम कोशलिया, दूसरी का सुमित्रा और तीसरी का कैकेई था इन से उनके चार पुत्तर हुए तीन रानिया थी और इनके चार पुत्तर हुए कोशलिया ने शिरी राम को जन्म दिया, सुमित्रा ने लक्षमन और शत्रुगन को जन्म दिया और कैकेई ने भारत को जन्म दिया तो ये आपको अजरिक्त प्रिशन के दोर पे भी पेपर में आ सकते हैं कैकेई ने किसको जन्म दिया तो आपको पता होना चाहिए भारत को सुमित्रा ने किसको जन्म दिया लक्षमन और शत्रुगन को तो ऐसा भी आ सकता है लक्षमन की माता का क्या नाम था तो आपको पता होने चाहिए सुमित्रा और शिरी राम की माता कौशल्या शिरी राम राजा दश्रत के बड़े पुत्तर थे सबसे बड़े पुत्तर का नाम शिरी राम था अपना बुड़ापा निक्ट देख राजा ने उन्हें युबराज बनाने की गोशना की जब दश्रस ने देखा कि मेरा समय समापत हो रहा है मैं बुड़ा हो गया हूँ तो उन्होंने अपने बड़े पुत्तर जैसा की नियम के अनुसार भी किया जाता है कि राजा जो है बुड़े हो जाने पर या सन्यास ले लेने पर बड़े पुत्तर को ही राजा का उत्तर धिखारी बनाया जाता है वैसा ही निरने उन्होंने भी लिया चोटी रानी के कई को ये अच्छा नहीं लगा उसने राजा से दो बर मांगे उसने राजा से दो वर्दान मांगे पहले बर से उसने भरत के लिए राजगदी मांगी भरत उसका पुत्तर था वो अपने पुत्तर को राजा बनाना चाहती थी तो पहले बर्दान में उसने अपने पती से ये बर मांगा कि मेरे पुत्तर को भरत को राजा बनाओ दूसरे बर से राम के लिए चोदा बरस का बनवास मांगा और दूसरा बरदान ये मांगा कि राम को चोदा बरस के लिए चोदा साल के लिए बनवास दे दिये जाए क्योंकि वो राम को बन में भेज करके अपने पुत्र को राजा बनाना चाहती थी क्योंकि नियम के अनुसार बड़े पुत्र को ही राजा बनाया जाता है तो शिरी राम के वहाँ पर होते हुए भरत को राजा नहीं बनाया जा सकता था इसलिए उसने राजा से बर मांग लिया कि राम को बनवास दे दिये जाए और भरत को राजा बनाये जाए ये दो बर उसने मांगे शिरी राम अपनी पतनी सीता के साथ बन चल गए पीता की आग्या मान करके शिरी राम जो थे वो बन चले गए उनके साथ भाई लक्षमन भी गया लक्षमन भी उनकी सेवा करने के लिए उनके साथ जंगल चला गया शिरी राम के वियोग में दश्रत ने प्राण त्याग दिये उनकी मिर्त्य हो गई परन्तो भारत ने शिरी राम को बन से ले आने का प्रतन किया लेकिन भरत नहीं चाहता था कि शिर राम बन में रहें और मैं राजा बनूँ वो राम को ही राजा बनाना चाहते थे तो वो राम को लेने के लिए जंगल में गए बन में गए और बहुत प्रतन कियों उन्हें बापस लाने का लेकिन शिर राम नहीं लोटे वो अपने पिता क यूशी आग्या को पूरा करने के लिए, बनवास के लिए बन मैं चले गए, और वह से नहीं लोते, वह पिता की आग्या का पालन करने के लिए, बन ummy ही रहे, बन मैं लंका के राजा रावन ने सीता का हरन कर लिया, रावन ने सीता को हर लिया, शृरी राम ने हनुमान सु breathtaking था सुग्रीब की वानर सेना की साहिता से रावन को मार दिया उन्होंने सीता को कोजा और उसके बाद हनुआन की सेना के साथ सुग्रीब की सेना के साथ रावन का वद किया सीता को लेकर वे लक्षमन समेथ आयोध्या बापस आय और राज्या संभाला जब बनवास खत्म हो गया उसके बाद वो बापस आयोध्या आ गए और अपना राज्या संभाला श्री राम का राज्या आदर्श राज्या था अच्छा राज्या था उसमें सारी प्रजा सुखी थी हनुमान श्री राम का महान सेबक माना जाता है श्री राम का महान सेबक किसे माना जाता है लक्षमन या हनुमान तो हनुमान को श्री राम का चरित रामाइन में है पूरा उनकी जीवन की गाता जो रामाइन में दी गई है रामाइन की रचना जो रामाइन नाम का गरंथ है वो किस ने लिखा था मारिशी बालमिकी ने लिखा था मारिशी बालमिकी में ने रामाइन का गरंथ लिखा था पुरुष्ट की सभी दृष्टियों से पूरी मर्यादा पालने के कारण श्रीराम को मर्यादा पुरुषोतम कहलाते हैं श्रीराम ने पुरुष्ट की दृष्टि से मर्यादा का पालन किया और इसलिए उन्हें मर्यादा पुरुषोतम भी कहा जाता है तो ये था हमारा चोटा सा पाठ शिरी राम के बारे में कुछ हमने जाना तो आईए इसके प्रिशनोत्रों की ओर चलते हैं पहला प्रिशन है शिरी राम के पिता का क्या नाम था तो हमने पाठ में पढ़ा शिरी राम के पिता का नाम राजा दश्रत था दूसरा प्रशने शीराम की पतनी का क्या नाम था तो शीराम की पतनी का नाम आप सभी जानते हैं सीता जी था राजा दश्रत की मृत्तियों कैसे हुई उनको किसी ने मारा नहीं था लेकिन पुत्तर वियोग के कारण उनकी मृत्तियों हुई जब राम बन चले गए उन्हें बड़ा दुख हुआ इसके कारण उनकी मृत्तियों हो गई प्रान त्याग दिये उन्हें शीराम कितने बर्षों के लिए बन में गए, कितने साल वो जंगल में रही, चोदा बर्ष सीता का हरन किसने किया, किसने सीता को हरा, चुराया, रावणने रामाइन की रचना किसने की है, तो रामाइन की रचना अबने उपर पड़ा, महरीशी बालमी की ने की है राम राज्या अच्छा क्यों माना जाता है क्योंकि उसमें सारी प्रजा सुखी थी और राम राज्या अदर्ष राज्या था इसलिए उसे अच्छा राज्या माना जाता है राज्या दश्रत के चारों पुत्रों के नाम लिखो सीकुंस वाज लिखने हैं सबसे पहले बड़े पुत्तर का नाम उसके बाद अगले उसके बाद अगले तो सबसे पहले शीरी राम फिर लक्षमन फिर शेत्रुगहन फिर लास्ट में भारत ये चार पुत्तर थे राजा दश्रत के तो ये हमारे इस पार्ट के प्रिशनोत्तर लोगों लिखेंगे तो इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पर समापत होता है आप सभी का दिन मंगलमाई हूँ धन्या वाज़ाए पार्ट के पार्ट के पार्ट के पार्ट के पार्ट